आपको bbs बनाना है, आपको एस्टिमेट बनाना है, चाहे आपको कंस्ट्रक्शन साइट पे बिलिंग करनी है, तो आज के टाइम पे ये सारी चीजें जो है आपका एक्सेल सॉफ्टवेयर के बिना जो है आपका पॉसिबल नहीं है। आज की वीडियो के अंदर मैं आपको बताऊंगा एक एक्सेल का एक ऐसा फॉर्मूला जिसको यूज करके आप जो है अपनी Bar Bending Schedule के अंदर अपनी प्रोडक्टिविटी को आप इंप्रूव कर सकते हैं और जिसकी हेल्प से जो है आप एक्सेल के अंदर आपका बड़े ही आसानी से Bar Bending Schedule जो है आप बना सकते हो। तो हेलो एवरीवन, मेरा नाम है अमित, आप सभी का स्वागत है solitudeeducation के यूट्यूब चैनल पे। चलते हैं आपका लैपटॉप की स्क्रीन के अंदर और आज का जो हमारा टॉपिक है उसके बारे में आपका डिस्कस करते हैं। अभी आपको आपकी लैपटॉप की या मोबाइल की स्क्रीन पे जो है आपका Bar Bending Schedule का आपको यहाँ पे बेसिकली आपका फॉर्मेट मिल रहा होगा। थोड़ा सा इसको मैं आपका ओवरव्यू दे देता हूँ, देन उसके बाद में फिर हमारा जो इंपॉर्टेंट फॉर्मूला है जो आज की वीडियो के अंदर मैं आप सभी के साथ डिस्कस करूंगा उसके बारे में बेसिकली आपको यहाँ पे बताऊंगा। तो बेसिकली ये एक टिपिकल आपका फॉर्मेट है Bar Bending Schedule का। जनरली आपको अलग अलग कंस्ट्रक्शन साइट पे जो है आपका अलग अलग तरह के फॉर्मेट जो है वो आपका यूज होते हैं, लेकिन कुछ चीजें ऐसी होती है जो कि सभी फॉर्मेट के अंदर आपको कॉमन देखने के लिए मिलेगी। ऊपर की तरफ अगर आप देखोगे तो आपका जनरल इन्फॉर्मेशन है आपका प्रोजेक्ट से रिलेटेड। नीचे की तरफ अगर आप आओगे तो यहाँ पे डिस्क्रिप्शन है जो कि आपका हर एक सीट के अंदर मेंशन रहता है। इसके अलावा यहाँ पे आपका कटिंग लेंथ है, बेंडिंग अलाउंस है आपका, इसके अलावा नंबर ऑफ सेट्स है। उसके बाद आपका यहाँ पे बार का डायामीटर है जो कि काफी इंपॉर्टेंट होता है, क्योंकि Bar Bending Schedule अगर आप बनाते हो तो Bar Bending Schedule के अंदर आपको जो है बार का डायामीटर सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट होता है। इसके अलावा यहाँ पे dia of bar, number of bar, ये सारी चीजें जो है आपको हर एक जो भी आप फॉर्मेट जो है आप यूज कर रहे हो Bar Bending Schedule का, तो वहां पे आपको बेसिकली जो है आपका मिल जाएगी। जनरली आज जो हमारा टॉपिक है बेसिकली वो मैं आपका यहाँ पे डिस्कस करने वाला हूँ। बेसिकली जो फॉर्मूला आपका यहाँ पे मैंने लगाया है जो कि आपका डाया ऑफ बार के नीचे है। जनरली अगर आप देखोगे तो यहाँ पे सबसे पहले हमारी एक फुटिंग है F1 जिसका साइज 2500 बाय 2500 है। Along shorter span, along longer span यहाँ पे आपका इसका जो bbs है वो बनाया गया है। इसके अलावा यहाँ पे देखोगे आप डाया ऑफ बार आपका 12 mm है, number of set, number of bar आपका 18 है। इन सबसे अभी यहाँ पे कोई हमारा मतलब नहीं है। अभी हम जो है सबसे पहले डाया ऑफ बार के बारे में बात करेंगे। यहाँ पे आप एक चीज नोट करोगे, यहाँ पे मैंने 12 mm डाया आपका लिखा हुआ है, तो मेरी आपका यहाँ पे देखो ऑटोमेटिक जो कैलकुलेशन है वो आपका 12 mm डाया के नीचे आपका यहाँ पे है, ठीक है। नीचे अगर आप देखोगे तो बेसिकली इस पर्टिकुलर फुटिंग के अंदर आपका यहाँ पे जो डायमीटर है वो आपका 16 mm है। आपके यहाँ पे अगर आप देखोगे तो कैलकुलेशन भी आपका यहाँ पे 16 mm के नीचे ही है। बाकी जितने भी और डाया ऑफ बार है सभी में आपको वैल्यू जीरो मिलेगी। अगर मैं इसको चेंज करता हूँ, मान लो मेरा ये बार डायमीटर 12 है, मैं इसको आपका 20 डायमीटर यहाँ पे चेंज कर देता हूँ। सो आप सडनली क्या देखोगे कि ऑटोमेटिकली जो हमारी कैलकुलेशंस थी, जो अभी हमारा 12 mm डाया के पास में नीचे कैलकुलेशंस थी, वो अब आपका शिफ्ट होकर 20 mm डाया पे आपका चली गई है। ऐसे अगर मैं इसको चेंज करता हूँ, मान लो मैं इसको 32 mm यहाँ पे चेंज करता हूँ, मैंने इसको 32 किया, सो आप देखोगे कि ऑटोमेटिकली मेरी जो वैल्यूज है वो आपका 32 mm डाया पे आपका यहाँ पे शिफ्ट हो गई है। सो, जब हम आपका एक्सेल सॉफ्टवेयर पे काम करते हैं तो ये फॉर्मूला आपका Bar Bending Schedule के अंदर आपकी प्रोडक्टिविटी को काफी इंप्रूव करेगा। और बाई चांस अगर सपोज करो कि आपसे गलती हो जाती है, आप डायमीटर वगैरह आप गलत अगर आपका पुट कर देते हो तो बाद में आप अगर डायमीटर चेंज करोगे तो ऑटोमेटिकली आपकी कैलकुलेशन भी आपका जो है करेक्ट यहाँ पे हो जाएगी। यहाँ पे मैं इसको वापस से 12 mm आपका कर देता हूँ। जैसे ही मैं इसको वापस से 12 mm करता हूँ तो यहाँ पे आप देखोगे कि हमारी जो कैलकुलेशन अभी आपका 32 mm के नीचे थी वो कैलकुलेशन जो है वो हमारी शिफ्ट हो गई, बेसिकली आपका 12 mm के नीचे यहाँ पे आ गई है। तो अब इस फॉर्मूले के बारे में बेसिकली मैं डिस्कस करता हूँ। तो बेसिकली ये फॉर्मूला जो है आपका एक कंडीशन के बेसिस पे यहाँ पे लगाया गया है। इफ कंडीशंस जो है यहाँ पे कि अगर ये वैल्यू करेक्ट होती है तो यहाँ पे इसका मल्टीप्लिकेशन की वैल्यू यहाँ पे आ जानी चाहिए, अगर ये वैल्यू करेक्ट नहीं होती है तो यहाँ पे आपका वैल्यू जीरो होनी चाहिए। जैसे अगर आप यहाँ पे देखोगे 8 mm डाया पे हमारी कंडीशन फुलफिल नहीं हो रही है क्योंकि हमारा जो डायमीटर है वो आपका क्या है 12 mm है, तो इसलिए इसने हमें यहाँ पे रिजल्ट पे क्या दिखा दिया आपका जीरो। सेम चीज आपका 10 mm के नीचे भी दिखाया। 12 mm पे हमारी क्या होती है कंडीशन मैच कर जाती है क्योंकि ये हमसे बोला है कि अगर डायमीटर 12 के बराबर है तो हमारी वैल्यू जो है यहाँ पे कैलकुलेट होकर आ जानी चाहिए, जो कि यहाँ पे आ गई है। यहाँ पे आप देखो मैंने इस पे क्लिक किया तो यहाँ पे फॉर्मूला आपका इफ कंडीशन के साथ में अगर सी टेन, सी टेन आपका कौन सा है, सी टेन वैल्यू हमारी ये है, ये हमारी वैल्यू कौन सी है सी टेन, अगर ये 12 के बराबर है तो देन आपका जो है मल्टीप्लिकेशन हो जानी चाहिए डी टेन की। डी टेन हमारा कौन सा है, जो हमारी कटिंग लेंथ है, ये हमारी कटिंग लेंथ है, आपकी मल्टीप्लिकेशन हो जानी चाहिए, सॉरी डी टेन हमारा नंबर ऑफ बार है, ठीक है, नंबर ऑफ बार की मल्टीप्लिकेशन होनी चाहिए, हो जानी चाहिए हमारी एल टेन जो कि हमारा कटिंग लेंथ है। उसके बाद इसकी मल्टीप्लिकेशन हो जानी चाहिए आपका एम टेन से जो कि हमारे आपके नंबर ऑफ सेट है। तो यहाँ से जब हम तीनों के मल्टीप्लिकेशन कर देंगे तो हमारी वैल्यू यहाँ पे इस तरीके से आ जाएगी। मैं इसको यहाँ से डिलीट करता हूँ और आपको ये फॉर्मूला लगा के दिखाता हूँ। तो यहाँ मैं अब आपको यहाँ पे फॉर्मूला लगा के दिखाता हूँ। तो आपको यहाँ पे इक्वल टू करना है और इफ कंडीशन आपको यहाँ पे अप्लाई करनी है। तो इफ पे आप क्लिक करोगे, क्लिक करते के साथ ही सबसे पहले आपको ये डायमीटर यहाँ पे सिलेक्ट करना है। डायमीटर सेलेक्ट करने के बाद इक्वल टू आपको करना है कि अगर ये वैल्यू आपका इक्वल टू है किसके, क्योंकि हम 8 mm के नीचे कैलकुलेशंस कर रहे हैं, तो यहाँ पे आपका क्या आना चाहिए आपका यहाँ पे दिस इक्वल टू आपका 8, ठीक है। अगर ये वैल्यू हमारी 8 के बराबर है देन हम यहाँ पे कंडीशन लगा दे रहे हैं कि अगर ये वैल्यू आपका 8 के बराबर है तो यहाँ पे number of set multiplications cutting length और मल्टीप्लिकेशन आपका यहाँ पे नंबर ऑफ सेट, ठीक है, number of bar multiplication cutting length multiplication number of set और उसके बाद में कोमा जीरो लगा देंगे कि अगर ये कंडीशन फुलफिल होती है तो इसकी वैल्यू यहाँ पे आनी चाहिए मल्टीप्लिकेशन की, अगर ये कंडीशन फुलफिल नहीं हो रही तो आपकी वैल्यू यहाँ पे जीरो आनी चाहिए। ब्रैकेट क्लोज करेंगे, एंटर करेंगे तो यहाँ पे देखो वैल्यू आपकी जीरो आई है। क्यों? क्योंकि मेरा जो 12 है वो आपका 8 के बराबर नहीं है, इसलिए इसने यहाँ पे रिजल्ट में हमें आपका जीरो शो कर दिया। इसके बाद नेक्स्ट हम लोग आपका यहाँ पे 10 mm पे आपका फॉर्मूला लगाते हैं। तो यहाँ पे आप इक्वल इसको सिलेक्ट करके इक्वल टू करेंगे, आपका इफ पे क्लिक करेंगे। सो यहाँ से मैंने इफ पे सिलेक्ट किया, इफ अगर दिस मतलब ये वैल्यू अगर हमारी इक्वल टू 10 हो जाए तो आपका multiplication 18 number of bar multiply आपका कटिंग लेंथ और उसके बाद multiplication number of set, comma zero करोगे, ब्रैकेट क्लोज करोगे, एंटर करोगे तो यहाँ पे देखो वैल्यू फिर से अगेन हमारी जीरो आई है। क्यों? क्योंकि हमारी ये वैल्यू जो है वो हमारी ट्वेल्व है और ये टेन है, तो वैल्यू हमारी मैच नहीं की है। अब यहाँ पे देखो इक्वल टू करते हैं, उसके बाद इफ कंडीशन यहाँ पे आपका लगाते हैं। इफ मैंने यहाँ पे क्लिक किया, अगर दिस इक्वल टू ट्वेल्व, अब यहाँ पे देखो हमारी कंडीशन सेटिस्फाई हो जा रही है क्योंकि ये हमारा जो डायमीटर है वो इक्वल टू है ट्वेल्व के। देन मल्टीप्लिकेशन होना चाहिए नंबर ऑफ बार मल्टीप्लाई आपका यहाँ पे कटिंग लेंथ और मल्टीप्लाई आपका number of set, comma zero, bracket close, enter करोगे तो यहाँ पे देखो ऑटोमेटिकली आपकी वैल्यू 184.32 के बराबर यहाँ पे आ गई। सेम चीज अब 16 वाले के करेंगे, यहाँ पे इक्वल टू इफ कंडीशन यहाँ पे लगाएंगे आपका, तो मैंने यहाँ पे इफ लगाया, अगर दिस वैल्यू इक्वल टू 16 है देन मल्टीप्लाई दिस, मल्टीप्लाई आपका यहाँ पे दिस और मल्टीप्लाई आपका यहाँ पे दिस, कोमा जीरो, अगर सेटिस्फाई नहीं है तो जीरो वैल्यू आनी चाहिए, को ब्रैकेट क्लोज करेंगे, एंटर करेंगे। सो यहाँ पे देखो आपकी वैल्यू जो है वो जीरो यहाँ पे आ गई है, ठीक है। सो मैं भी यहाँ पे कंडीशन चेंज करके दिखाता हूँ। मैंने यहाँ पे एट क्लिक किया तो देखो ऑटोमेटिकली एट पे कैलकुलेशन शिफ्ट हो गई। मैंने इसको यहाँ पे टेन किया तो यहाँ पे टेन पे शिफ्ट हो गई। उसके बाद मैं यहाँ पे ट्वेल्व पे करता हूँ तो हमारी वैल्यूज आपका ट्वेल्व पे शिफ्ट हो गई। तो ये बेसिकली इसका बेनिफिट है और इसका ये भी फायदा होता है कि हम इस एक्सेल शीट को किसी दूसरे फॉर्मेट के अंदर भी यूज कर सकते हैं, डायमीटर्स वगैरह चेंज करके, या फिर अगर कोई एरर आ जाता है, कोई करेक्शंस, कोई वैल्यू पुट करने में आपका कोई दिक्कत गलती हो जाती है तो हम यहाँ पे बड़े आसानी से जो है आपका इसको करेक्ट कर सकते हैं। तो एक बार क्विक रिवीजन कर लेता हूँ ताकि आप लोगों को यहाँ पे जो है ये याद हो जाए। बेसिकली आपको क्या करना है, जिस भी डायमीटर के नीचे करना है उसी डायमीटर की वैल्यू पुट करनी है। जैसे एट के आगे नीचे करना है तो यहाँ पे आपको क्या करना है, इक्वल टू यहाँ पे इफ कंडीशन लगानी है आपको। इफ के साथ में अगर ये वैल्यू जो डायमीटर का वाला कॉलम है वहां पे डायमीटर को सिलेक्ट करना है, उसके बाद इक्वल टू करना है, इक्वल टू में वो वैल्यू पुट करनी है जिसके नीचे आप कैलकुलेशंस कर दो। हम एट एम एम के नीचे कैलकुलेशन करें तो इक्वल टू में यहाँ पे एट पुट करूंगा। उसके बाद यहाँ पे कोमा नंबर ऑफ बार मैंने सेलेक्ट किया, मल्टीप्लाई कटिंग लेंथ मैंने सेलेक्ट किया, मल्टीप्लाई आपका नंबर ऑफ सेट, उसके बाद comma zero bracket close enter करोगे तो यहाँ पे देखो वैल्यू आपकी जीरो आ जाएगी क्योंकि कंडीशन सेटिस्फाई नहीं हुई है, ठीक है। अब ये मैं तीनों चीजों की मल्टीप्लिकेशन क्यों कर रहा हूँ, तो हमारे चैनल पे bbs की काफी सारी वीडियो ऑलरेडी अपलोड है, आप जाके वो bbs वाली वीडियोस आप वहां पे देख लेना तो आपका bbs का कॉन्सेप्ट वो क्लियर हो जाएगा। आज मैं आपको bbs नहीं सिखा रहा हूँ, आज मैं आपको एक्सेल के अंदर bbs के अंदर एक इंपॉर्टेंट फॉर्मूला आपको बता रहा हूँ जिससे आपकी एक्सेल की जो प्रोडक्टिविटी है वो काफी हद तक आपका इंप्रूव होगी। आई होप आपको ये जो कॉन्सेप्ट है वो क्लियर हुआ होगा। आपको इसको डिटेल में सीखना है तो आप हमारा Bar Bending Schedule का जो कोर्स है solitudeeducation की ऐप पे वो भी आप ज्वाइन कर सकते हैं। आपको एप्लीकेशन का लिंक जो है वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। इसके अलावा अगर आप इससे रिलेटेड और जानकारी चाहते हैं तो कॉल भी कर सकते हैं, कमेंट सेक्शन में कमेंट भी आप कर सकते हैं। बाकी वीडियो को शेयर करो, ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करो और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल नहीं भूलना है, क्योंकि आने वाली वीडियोस की इन्फो नोटिफिकेशंस आपको तभी मिलेगी जब आप हमारे चैनल को जो है आपका सब्सक्राइब करेंगे। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो के अंदर इसी तरह की इन्फॉर्मेटिव वीडियोज़ के साथ। Okay, thank you.